शैना विसु विस्तानी वाइट लोटस स्कूल नी मनमानी साम्यावी रही शी। एकता मुकता नमने एक वालिये जना वियोतों के शाडामा फी मुद्धे वधु परतू दबान कराई रही। आसाथे आवुज करता रही सोता आउता वर्षमा प्रामोट पन ना थाई तेम पन कही रही शी। आसे के फी नहीं भरो तो में शाला बंद करी दैसू। यह दिल्ली बेस की स्कूल है। परेशानी यह है कि स्कूल वाले पहले तो पैरेंट्स को एरेस्मेंट कर रहे थे। भी उन्होंने जो क्लास के ग्रूप बने वे ना इस्कूल की क्लास के ग्रूप पूरी क्लास के उसके अंदर मैसेज डाल रहे है कि बच्चों को प्रमोट नहीं करेंगे। परेंट्स अगर फीस नहीं बरेंगे तो बच्चों का एपसेंस होगा और बच्चे अगर पूरे प्रजेंट नहीं रहेंगे तो उनको अपग्रेड नहीं करेंगे। मतलब और हम यहां पर दस बार आके कैच चुके मैडम कोड के और गुजराद गौवर्मेंट के अनुसार आपकी जो फीस होती है लीगल फीस वह आप लेलीजी हम देने के लिए एग्री है लेकिन वह बोलते हमको आईटीसी चार्ज भी चाहिए और वन टाइम एन्यूल चा उनकी भी सेलरी इन्होंने 50% 60% जितनी भी की हो इनका मेंटर है लेकिन अमने ऐसा सुना है उसके बाद यह पहले तो पैरेंट्स को फोन करते थे फीस के लिए अब इन्होंने नया आइडिया लाया है कैंपस केर में एक्जाम लेने का एप्लिकेसन है इनकी एक कैंपस केर उ पर रहे हैं इसलिए तुम्हारे को एक्जाम नहीं देने दिया जाएगा अभी अभी उन्होंने क्लास फोर्थ कैंसिल भी कर दिया यह विवाद में कम से कम इसी स्कूल के अंदर जो 400-500 बच्चे है उसमें 50 चका बच्चों का फ्यूचर दाओं पर लगा हुए और उसमें 25 पर प्यूचर दाओं पर लगा हुए उनके बच्चे मैं आज मेरी बात बता रहा हूं सुबह जैसे मैं उठाना तो सबसे पहले मेरी बेटी ने मेरे को यह बोला पापा फीस बरो नहीं तो हमको स्कूल से बार निकाल देंगे मेरे को एक्जाम नहीं देंगे मतलब 8 साल की म मेंटल इतनी हरेस्मेंट हो रही है तो आप यह समझो कि हम कितने परेशान होंगे अभी लॉकडाउन की वज़े से पिछले तीन महीने से हमारी मार्केट और एवन 1025 हमारा जो बिफॉर मार्च का पैमेंट है वह नहीं आ रहा है इनको पूरा पैसा चाहिए पैसा देंगे पैसा देंगे तो आपके बच्चे पढ़ेंगे अब भी तो ऐसा हुआ है एक परेंस स्कूल में फीस बरने के लिए आया था उसके उपर भी दक्का मुकी वाला उसके उपर कागेश भैंक दिया गया मुपे तो इसकूल मतलब सब हतकेंड अपना रिये साम दाम दंड बेद जासे उसको पैसे मिल सके